यहाँ पे मेरे जेठ जी जो है भेड़ों को चरा के आने के बाद बकरी का दूध निकाल के लाए हैं और बोतल में भरा हुआ है, जिससे कि बच्चों को नहीं पिलाते हैं, दूध वाली बोतल जिसमें निप्पल लगी हुई है, उससे वो अब दूध पिलाएंगे भेड़ के बच्चों को। पता नहीं क्यों, या तो उनकी माँ नहीं है, कुछ वजह है, मुझे नहीं पता। तो ये देखिए यहाँ पे ये पिला रहे हैं दूध। अरे वाह, सामने ही है शिव मंदिर, तो वहाँ पे हो रही है आरती। तो ये उसकी धुन आरती चल रही है, उसकी आवाज़ आपको सुनाई दे रही है, जो कि बहुत ही प्यारी लग रही है इस टाइम। हेलो गुड आफ्टरनून, कैसे हो आप सब? आप सबका आपके अपने YouTube channel desi vlogger lalita meena में welcome करती हूँ। मैं ललिता मीणा और उम्मीद करती हूँ कि आप सब मज़े में होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। दो दिन से मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, लेकिन अब मैं ठीक हूँ, इसलिए मैं इसको अभी एडिट वेडिट करके मैंने सोचा अपलोड कर देती हूँ। तो गांव में रूटीन के यही सारे काम होते हैं। उधर जो मेरे जेठ जी थे वो भेड़ चरा के आए थे और जो भेड़ के बच्चे हैं पता नहीं वो भूखे थे, जाने उनकी माँ नहीं है, पता नहीं क्या है मामला, लेकिन उनको जो बोतल होती है ना दूध वाली, उससे दूध पिला रहे थे गोदी में बिठा के। और ये मेरी जिठानी भैंसों को पानी पिला रही है, शाम का टाइम है ये। और इसके बाद मैं आ गई थी इनके घर पे, जो कि पड़ोस में ही था ये घर और अच्छे व्यवहार वाले हैं मेरे, तो इनसे मिलने इनके घर पे आ गई थी। दिन में भी इनके घर थी, फिर पास में ही मेरे जेठ जी का घर भी है तो उधर चली गई थी, फिर वापस शाम को इनके घर आ गई थी। तो अभी हो रहा है खाना बनाने का टाइम, तो ये बना रही है यहाँ पे आलू टमाटर की सब्जी। तो चूल्हा जल चुका है और डेगची, ये देखिए ऐसी डेगची में जो तेल गरम होगा, फिर उसमें तड़के वड़के लगाएंगे, फिर सब्जी बनेगी। और चूल्हे का खाना एकदम मस्त बनता है। तो इधर खाना बन रहा था, शाम का टाइम था, मतलब दूध निकालने का टाइम था, दुआरी करने का, हमारे बोलते हैं दुआरी करना, मतलब भैंस की दुआरी करना। तो ये जो है जिनके घर पे मैं थी, तो उस लड़की की मम्मी जो कि दूध निकाल रही है, जो सब्जी बना रही थी ना उसकी मम्मी दूध निकाल रही है। और ये इनकी भैंस है भाई, और दूध पीती है बीच बीच में ना, दूध निकालते हुए इसको एक धार देती है, चाटती रहती है उस धार को। लेकिन अभी इसका पूरा ध्यान कैमरा फ्रेंडली है भाई, देखो फोकस कर रही है और कैमरे पे, तो उधर ध्यान ही नहीं दे रही है। और यही सब होता है गांव में। पूरा रूटीन तो शायद मैं नहीं दिखा पाई, लेकिन जितना भी मैं रिकॉर्ड कर पाई मैंने आपके साथ शेयर किया है। और इधर बन रहा था खाना, सानू बैठी थी और इधर सब्जी बन रही थी, बातें कर रहे थे ऐसे बैठे बैठे ही। तो इधर देखिए, इधर ये आटा लगा रही है, पीछे इनका बच्चा है ना तो वो खेलता रहता है, पीछे आके इनके पीछे खड़ा हो गया था। और ये देखिए शर्माता बहुत है ये, पता नहीं नाम मेरे को पता नहीं है इसका, वीर, वैसे वीर बोलते हैं इसको, असल में क्या नाम है मुझे भी नहीं पता। और जब मैं आ रही थी तो रास्ते में ऐसे मिल ही जाते हैं गांव के लोग, तो ये मिल गई थी, बोल रही थी कि यहीं रहने लग गई क्या, आपके बाहर बहुत नज़र आती है इधर ही। <laughs> तो मैंने बोला नहीं अब मैं जा रही हूँ। और ये देखिए सामने खड़ी है हमारी गाड़ी, जो कि मुझे लेने आ चुके हैं ये। और इन्होंने पहले कॉल कर दिया था कि इधर ही आ जा अगर फ्री हो गई है, तो मैं फिर रोड पे ही आ गई थी। और जैसे ही ये आके खड़े हुए तो मिलने वाले आ गए थे दो चार, मतलब यहीं चौराहे पे बैठे थे तो बातें करने लग गए। तो मैं यहाँ साइड में आके बैठ गई थी, मैंने कहा ठीक है बहुत दिन में मिलते हैं, बातें कर रहे कर लेने देती हूँ। तो यहीं बैठ गई थी। और ये कुत्ता ऐसे घूम रहा था जैसे उनको काट खाएगा, पर नहीं खाया इसने, आ गया था इधर और फिर मेरे को देखने लग गया था। मेरे को भी डर लगा कि मेरे को नहीं खा जाए ये। और जो हमारा गांव है ना मेन रोड पे ही है, मतलब थोड़ी सी, मतलब थोड़ा सा अंदर घुसते ही हमारे घर स्टार्ट हो जाते हैं गांव के, मतलब मेन रोड पे भी घर बने हुए हैं लेकिन थोड़ा सा अंदर जाते से ही हमारे घर है, तो नज़दीक ही है इतना। और ये हाईवे है भाई हमारे गांव का, <laughs> मतलब इधर जाओ आगे कोटा है, इधर जाओ भीलवाड़ा है, तो हाईवे है। तो यहाँ से दिन भर कुछ ना कुछ निकलते रहते हैं साधन। और हम आ रहे थे वापस, मतलब जैसे ही उनको पता चला ना कि मैं इधर बैठी हूँ तो फिर उन्होंने बोला कि आप जाओ इनको घर छोड़ो, वो बाहर बैठी है, ठंडी लग रही है। तो हम लोग आए थे तब बातें कर रहे थे, मैं इनको बोल रहे थे सब्जी कहीं की बनानी, तो बोल रहे थे आलू मटर बना लेना, पड़े हुए हैं अभी रखे हुए थे घर पे। <laughs> तो मैं यही बोल रही थी कि रोज़ ही आलू मटर आलू मटर। और भाई अच्छा लगा मुझे गांव जाके, बस दो दिन से बीमार थी, अब ठीक हूँ मैं।
पहुंच चुकी हूँ घर पे और ओढ़नी ओढ़ने की वजह से मेरे बाल ऐसे उलझ जाते हैं, आगे पीछे बार बार ओढ़नी करनी पड़ती है तो। और अब कर लेती हूँ मैं कपड़े चेंज, उधर दिख रही हूँ पूरी। और गांव जाके इतना भी काम नहीं करती हूँ, पर पता नहीं क्यों अजीब सी थकान हो जाती है। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, चैनल को शेयर कर सकते हैं तो शेयर भी करिएगा। <laughs> और अब मैं इतनी थकान हो गई है ना, फटाफट से अब रोटी तो सेजल ने बना ली है, मैं सब्जी बना लेती हूँ, फिर खा के सो जाऊंगी।
और ये है दूसरे दिन का, तो मैंने सारे जो भी कपड़े थे मेरे गंदे हो गए थे, गांव भी गई थी उससे पहले की भी एक दो जोड़ी रखी हुई थी, तो उनको भी मैंने वॉश कर लिया है। और जो मेरे शूज है वो भी है ना धूल मिट्टी में कीचड़ में ऐसे घूमने से गंदे हो जाते हैं। फिर मेरी आदत है कि मैं हमेशा शूज पहने रहती हूँ, तो मैंने उनको अभी अच्छे से वॉश कर लिया था। और ये मंगलवार का दिन है, मतलब मैं गई थी वहाँ पे संडे को और मंगलवार का दिन है क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब थी और जब भी मतलब अभी तो मैं फास्ट रखती हूँ, इस वजह से मैं मंदिर आई हूँ मंगलवार के दिन। मैंने संकल्प लिया था कि मैं 21 दिन का मंगलवार का व्रत करूँगी तो मेरे ये दूसरा मंगलवार है ये। और कभी ऐसा लगता है ना कि आप अशांत है आपका मन तो मैं भागे भागे मंदिर ही जाती हूँ भाई। <laughs> वहाँ जाके मुझे सुकून मिलता है, शांति मिलती है। और यहाँ की सबसे अच्छी बात मुझे ये लगती है कि यहाँ पे बहुत भीड़ नहीं होती है, सब आते हैं अपने अपने हिसाब से अपनी पूजा वूजा करके निकल जाते हैं। तो मैं, मुझे ऐसा लगता है कि मैं जब बैठी हूँ शांत एकदम अच्छे से तो मुझे अच्छा लगता है यहाँ पे रुक के। और यहाँ हमेशा ही ताला बंद रहता है। पिछले मंगलवार को मैंने आपने बताया था कि यहाँ ताला बंद रहता है तो उसकी वजह शायद ये भी हो सकती है कि यहाँ पे बहुत बंदर बंदर है तो सब चीज़ें तहस नहस कर देते हैं। थोड़ा सा ऐसे हट जाओ तो यहाँ जो ये चल रही ना जोत नारियल वाली, इसमें से उठा के नारियल भी खा लेते हैं वो। तो मैं लेके आई थी मठड़ी बोलते हैं हमारे, गेहूँ या फिर मक्का हो, ज्वार हो, बाजरा हो, कुछ भी अगर अन्न है तो उसको मठड़ी बोलते हैं। और यहाँ पे चिड़ियाओं के लिए जो भी पक्षी होते हैं ना उनके लिए ऐसे डाल देते हैं। तो मैं भी लेके आई थी तो मैंने डाल दी थी। यहाँ पे चिड़ियाएँ हैं, गिलहरियाँ हैं, सब छोटे छोटे जीव जो होते हैं ना वो है। और मंदिर में मतलब हनुमान मंदिर में ही शनि महाराज का भी है और शिव मंदिर भी है। तो थोड़ी सी अगरबत्ती एक्स्ट्रा लेके आई थी तो यहाँ पे यहाँ पे शनि शनि जी के भी जला रही हूँ अगरबत्ती। और भाई मैं सच बताऊँ ना, मेरे को बहुत ज़्यादा वैसे बहुत तरीके से पूजा पाठ करनी नहीं आती। जितनी करती हूँ मैं अपने दिल से करती हूँ, जितनी मेरे को आती ना उस हिसाब से करती हूँ। बहुत विधि विधान से मेरे को पूजा करनी नहीं आती है।
यूँ तो अकेला
बस मेरा विधि विधान यही है कि जो मेरे दिल में श्रद्धा है उससे मैं पूजा कर लूँ। विधि विधान मेरे को इतने नहीं आते हैं। और यहाँ पे शिव मंदिर है तो भगवान जी के यहाँ भी अर्ज लगा रही थी मैं।
यह तिलक वह भी लगा लेंगे वहाँ से कांच में देख के।
लगाया मैंने तो लगा लिया है मैंने तिलक और कर लिया अच्छे से मैंने पूजा। जितनी मुझे आती है उस हिसाब से कर ली है, उतनी ज़्यादा मैं ट्रेंड नहीं हूँ पूजा पाठ में, लेकिन जितनी मैं दिल से करती हूँ, जितनी मेरे को आती है दिल से करती हूँ। मैंने हनुमान जी की अच्छे से हनुमान चालीसा पढ़ ली है। अब चलते हैं।
हम अब घर जाते हैं, मैं गोलगप्पे खाऊँगी। बुआ खाओगे क्या? पानी बतासे।
खा लेना तो मैं नहीं खाऊँगी।
इनका तो व्रत है,
बुआ का व्रत है आज, आज मेरा व्रत है और सेजू बोल रही कि पानी पतासे खाएंगे।
इसलिए मैं
मैंने बोले ठीक है तू खा ले भाई, मेरा तो व्रत।
तो मंदिर के बाहर ही है ये पानी पतासे भेलपुरी वाला ठेला, तो यहीं पे खा रही है सेजल।
और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अच्छे से रहिए, मस्त रहिए।